आज हम बनाएँगे Rajasthan के famous गर्मियों की स्पेशल pyaz ki sabji. ये खाने में बहुत ही फ़ायदेमंद है गर्मियों में खासकर। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीता और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो इसके लिए लिए है मैंने मीडियम साइज़ की सात आठ प्याज, उनको धो लिया है। अब इनको मैंने एक इडली के बर्तन में इस तरीके से सेट कर दिया है। आपके पास इडली के बर्तन नहीं है तो आप किसी भी जाली ले लीजिए, नीचे बर्तन में पानी डालिए और उसमें जाली में रख दीजिए प्याज को और उसमें स्टीम करना है इसको, नहीं तो स्टीमर है तो उसमें रख लीजिए। उसका ढक्कन बंद कर देते हैं और सात आठ मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको हम अच्छे से स्टीम होने देते हैं। तो सात आठ मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे। तो सात आठ मिनट हो गए हैं तो हम अपने प्याज को चेक कर लेते हैं। देखिए प्याज हमारी बॉयल हो गई है, अच्छे से स्टीम हो गई है, चाकू घुसेड़े से घुस रहा है। अब उसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। सारी प्याज को निकाल लेंगे हम। अच्छे से पक गई है हमारी प्याज। अब हम इन प्याज को ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में। जब ये बिल्कुल ठंडी हो जाए तब हम इसको छीलेंगे। तब तक के लिए हम आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। अब हम कढ़ाई में डालेंगे तेल दो बड़े चम्मच और इसमें डाल होने देंगे गरम और उसमें डाल देंगे हम एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, जो सब्जी वाली सौंफ आती है मोटी वाली वो, और एक चम्मच डालेंगे कलौंजी और इसको थोड़ा सा चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप हरी मिर्च नहीं खाना चाहते तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये सब्ज़ी बहुत ही चटपटी तीखी बनती है। अब इसमें डाल दिया मैंने एक बड़ा साइज का बारीक कटा हुआ प्याज और इसको चलाते हुए हम गोल्डन पिंक होने तक इसको हम भूनेंगे। तो प्याज हमारा पिंकिश हो गया है। तो अब इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट है, इसको डाल के हम इसको अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे तीन से चार टमाटर की प्यूरी है। आपके टमाटर देख लीजिए, छोटे साइज़ के चार ले लीजिए, बड़े साइज़ के हैं तो तीन ले लीजिए। उनको प्यूरी बनाकर इसमें डाल देंगे और इसको चलाते हुए भूनेंगे। अब इसमें डाल दिया मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीखा वाला एक चम्मच डाला है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, कलर के लिए इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे इसमें हम धनिया पाउडर। अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा कम डालिए, लेकिन ये सब्ज़ी बहुत ही चटपटी तीखी अच्छी लगती है। और लाल मिर्च डालिए कश्मीरी, उससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा, ये तीखी नहीं होती है। अब हम अपने प्याज को चेक कर लेते हैं। प्याज हमारी ठंडी हो गई है, इसको छील लेते हैं। ये बहुत ही आसानी से छिल जाती है, इसका छिलका अपने आप ही निकल जाता है। तो आप इस तरीके से सारे प्याज को छील लीजिए। सारे प्याज मैंने छील ली हैं। अब इनके ऊपर जो लगा है ना, इसको भी हम कट कर देते हैं। इसको कट करके निकाल देते हैं।
सारे प्याज का मैंने कट कर दिया है, उसको फेंक देंगे। अब हमने जो इसको पीछे का है उसको भी थोड़ा थोड़ा कट मार देते हैं और उसको हम इस तरीके से काट के इसको भी निकाल देते हैं। और इसमें हम बीच से काटेंगे, चार टुकड़े करना है हमें इसके, लेकिन हमें इसको पूरा नहीं काटना है, इसे जुड़ी रहना चाहिए। प्याज हल्का हल्का सा कट लगाएँगे जिससे इसे मसाला अच्छे से अंदर तक जा सके। अपना मसाला चेक कर लेते हैं, मसाला हमारा अच्छे से भुन गया, देखो तेल छोड़ने लगा है, मसाला हमारा काफ़ी अच्छे से भुन गया है। उसमें हम डाल देंगे तीन से चार चम्मच के करीब दही। याद रहे फ्रेंड्स, दही यहाँ पे हमें खट्टा नहीं लेना है, ताज़ा दही है ये, आपको ताज़ा दही इस्तेमाल करना है। अगर आपके पास दही ताज़ा नहीं है, खट्टा है, तो आप इसकी जगह पे दूध वाली मलाई होती है ना, वो भी डाल सकते हैं। और उसके बाद इसको हम ढककर तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देते हैं। लीजिए अच्छे से हमारा पक गया, इसमें मसाला ने तेल छोड़ दिया। देखिए कलर कितना अच्छा आया है। इसमें मैंने कसूरी मिर्च डाली थी ना, कश्मीरी मिर्च डाली थी, और इसमें डाल दिया मैंने एक चम्मच नमक। नमक पहले नहीं डालना है क्योंकि इसमें हम दही डालेंगे और फटने का डर रहता है। और हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच करीब गरम मसाला और इसको हम चलाते हुए भूजेंगे। अब इसमें हम सारी प्याज को अपने डाल देंगे, जो हमने प्याज को कट मार के रखा था सारे प्याज डाल देंगे और इसको मसाले के साथ अच्छे से कोट कर देंगे। इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता क्योंकि ये पकी हुई है हमारी प्याज, तो इसको बस अच्छे से मिक्स करके मसाले में इसको दो तीन मिनट के लिए और ढक देंगे, जिससे मसाले का फ्लेवर पूरे प्याज के अंदर चला जाए। तो लीजिए सब्जी हमारी बिल्कुल बनकर तैयार है। सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही जल्दी बन जाती है और इसको हम हरे धनिए से गार्निश कर देते हैं। इसमें हरा धनिया का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, इसमें खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालते हैं। तो लीजिए सब्जी हमारी तैयार है। तो उसको हम सर्विंग बोल में निकाल के सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपको मेरी आज की recipe कैसी लगी तो मुझे ज़रूर बताइएगा। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी है और इजी भी है और गर्मियों में खासकर इसको बनाकर ज़रूर खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चावल या रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। अगर आप चाहते हो मैं आपके लिए ऐसी इजी recipe लेकर आती रहूँ तो देखते रहिए cook with Gita और मुझे सपोर्ट करते रहिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।